क्या हुआ जब औरंगजेब की सेना ने विश्वेश्वर मंदिर kashi को तोड़ने के लिए आक्रमण किया? औरंगजेब ज्ञानवापी परिसर में विराजमान नंदी की प्रतिमा को क्यों नहीं हटा सका? जब उसने मंदिर तोड़ दिया, शिवलिंग को कूप में डाल दिया, तो फिर नंदी की प्रतिमा को क्यों नहीं तोड़ पाया था? तो आज के वीडियो में इन रहस्यों से पर्दा उठने वाला है। आज का वीडियो बहुत ज्ञानवर्धक होने वाला है। जो भगवान शिव के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आज के वीडियो में काशीविश्वनाथ महादेव मंदिर का एक ऐसा रहस्य जानेंगे जिससे सुनकर आपको भी यकीन हो जाएगा कि kashi मंदिर में क्या घटित हुआ था। जो भक्त चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं बे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि कोई वीडियो मिस न करें। kashi का इतिहास बहुत पुराना है। वैदिक काल में भी kashi का एक अनोखा इतिहास रहा है। जो अधर्मी ज्ञानवापी परिसर में मस्जिद होने का दावा कर रहे हैं, उन्होंने इतिहास को नहीं पढ़ा है। वास्तव में ज्ञानवापी में औरंगजेब के आक्रमण से पहले भगवान विश्वेश्वर का वैदिक कालीन मंदिर था और इसके लाखों प्रमाण हमारे वेद पुराण और इतिहास में देखने को मिल जाएंगे। हमारे पास इतिहास का सबसे बड़ा प्रमाण हमारे पौराणिक ग्रंथ और प्राचीन साहित्य हैं। स्कंद पुराण के kashi खंड में वर्णन है कि ज्ञानवापी kashi का मूल केंद्र है। 36वें श्लोक में स्पष्ट लिखा है कि विश्वेश्वर के दक्षिण में ज्ञानवापी स्थित है। वर्तमान स्थिति में यह काशीविश्वनाथ के उत्तर दिशा में हो गया है। स्पष्ट है कि मूल विश्वनाथ मंदिर के ध्वंस के बाद जब विश्वनाथ जी की पुनः स्थापना हुई और मंदिर निर्माण हुआ तो ज्ञानवापी और नंदी उत्तर भाग में हो गए। नंदी का मुंह मस्जिद की ओर है, जबकि नंदी का मुंह हमेशा शिवलिंग की ओर रहता है। प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है। किसी भी शिव मंदिर में आप देख सकते हैं कि नंदी का मुख शिवलिंग की ओर होता है। तो फिर यह ज्ञानवापी में ऐसा क्यों नहीं है? वास्तव में ज्ञानवापी में भी ऐसा ही था। जब आप kashi का इतिहास पढ़ेंगे तो आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी। kashi का नंदी भगवान ये चीख चीख के बता रहा है कि शिवलिंग वहां था आज जहां मस्जिद बनी हुई है। और इस प्रकार ज्ञानवापी की भी स्थिति उस समय वहां स्थित विश्वेश्वर के दक्षिण दिशा में थी, जैसा कि स्कंद पुराण के 36वें श्लोक में वर्णित है। पुराणों में महादेव शिव को अष्टमूर्ति कहा गया है। यह ज्ञान प्रदा ज्ञानवापी उन्हीं की जलमयी मूर्ति है। इसी अध्याय के 7वें श्लोक में कहा गया है, इति ज्ञानम ममोद्भूतम ज्ञानवापी क्षणात् क्षणात्, अर्थात ज्ञानवापी के दर्शन मात्र से क्षण भर में मुझ में ऐसा ज्ञान संचार हो गया। ज्ञानवापी का अर्थ ही है ज्ञान का कूप।
वापी और ज्ञान संस्कृत निष्ठ शब्द हैं। पुराणों में ज्ञानवापी को प्रत्यक्ष ज्ञानदात्री कहकर सर्वतीर्थोत्तम कहा गया है। इसे सर्वज्ञानात्मिका, सर्वलिंगात्मिका तथा साक्षात शिव मूर्ति कहा गया है। कहने का तात्पर्य यह कि जिन जिन पुराणों और प्राचीन वांग्मय में काशी का वर्णन है, उनमें विश्वनाथ, ज्ञानवापी आदि का उल्लेख अवश्य है। काशी इतिहास पर अनेक पुस्तकें लिखी गई हैं कि काशी एक भव्य भगवान शिवजी का मंदिर था। मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में एक अंग्रेज इतिहासकार भारत आया और उसने काशी के बारे में बहुत कुछ लिखा है। अकबर और जहांगीर काल में हमें बनारस के इतिहास की बहुत कम सामग्री उपलब्ध है। जान पड़ रहता है पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी तक तो अकबर भी इस नगर से नाराज रहे, लेकिन बाद में अकबर की धार्मिक उदारता और टोडरमल और मानसिंह के प्रयत्नों से बनारस पुनः एक बार चमक उठा। भाग्यवश अकबर के राज्यकाल में बनारस की सैर करने सर्वप्रथम अंग्रेजी यात्री राल्फ फिच आया। फिच का यात्रा वर्णन सोलहवीं सदी के अंत के बनारस का जीता जागता नक्शा खड़ा कर देता है। फिच ने लिखा कि सोलहवीं सदी की गड़बड़ से बनारस उबर चुका था और पूर्ण धार्मिक जीवन में निशंक होकर जुट गया था। फिच के अनुसार इस युग में बनारस में कपड़े का व्यापार भी उन्नति पर था और शहर बगाल के व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र था। उसने बनारस के अन्य विश्वास और धार्मिक कृत्यों का भी अच्छा खाका खींचा है। आइए हम भी फिच के साथ सोलहवीं सदी के अंत के बनारस की सैर करें। इस शहर में हिंदू ही रहते थे, आज भी पुराने शहर या पक्के महल में हिंदू ही रहते हैं। मुसलमानों के मोहल्ले उक्त पुराने शहर के बाहर हैं। जिन मूर्ति पूजकों को मैंने देखा है उनमें वे सबसे बड़े मूर्ति पूजक हैं। इस शहर में दूर दूर से यात्री यात्रा करने आते हैं। इसके बाद वह बनारस के घाटों, मंदिरों और मूर्तियों का वर्णन देता है। हिंदू मूर्तियां फिच को अजीब सी लगी। मूर्तियां कुछ वाघों सी है, कुछ चीतों सी और कुछ वंदरों सी। कुछ मूर्तियां स्त्री पुरुषों और मोरों जैसी हैं और कुछ चार हाथों वाले शैतानों जैसी। मूर्तियां पालथी मारकर बैठी हैं और उनमें हर एक के हाथों में भिन्न भिन्न वस्तुएं हैं। कलाहीन मुगलकालीन हिंदू मूर्तियों को देखकर फिच घबरा सा उठा। वे काली और बदसूरत थीं और उनके चेहरे भयकर थे। उनके कान मुलम्मेदार और रत्न झटित थे और उनके दांत और आंख सोने चांदी और शीशों की थी। मंदिरों में कोई जूते पहनकर नहीं घुस सकता था। बनारसी हिंदू मूर्तियों के सम्मुख सदा दीपक जलाते थे। मूर्तियां बहुधा खड़ी हुई होती थीं। गर्मी में उन पर पखा किया जाता था। जब कभी हिंदू उधर से जाते थे, पुजारी घटा बजाते थे और यात्री उन्हें दान दक्षिणा देते थे। फिच बनारस में एक अड़ा।
आद्या नाम की मूर्तियों का उल्लेख करता है और बहुत सी जगहों में एक तरह की मूर्तियां खड़ी रहती हैं जिसे उनकी भाषा में भड़ा कहते हैं। इस अड़ा को चार हाथ और पजे होते हैं। वहीं बहुत से कट्टे और नक्काशीदार पत्थर भी है जिन पर वे जल, अक्षत, गेहूं, जौ और दूसरी चीजें चढ़ाते हैं। बनारस नगर के स्त्री पुरुष गंगा स्नान करते थे और वहां मिट्टी के चबूतरों पर बैठे वृद्ध पुरुष स्नानार्थियों के हाथों में नहाने के पहले दो तीन कुशा दे देते थे, जो नहाने के पहले वे अपनी अंगुलियों के बीच में रख लेते थे। कुछ मस्तक पर तिलक लगाने के लिए बैठ जाते थे। इसके बाद एक पोटली से थोड़ा सा चावल, जौ और पैसे निकालकर वे वृद्धों को देते थे। नहाने के बाद यात्री मंदिरों में जाकर पूजा करते थे और पुजारियों का आशीर्वाद प्राप्त करते थे। उपर्युक्त विवरण से पता चलता है कि गंगा में स्नान करते हुए यात्री कुश हाथ में लेकर तर्पण करते थे। घाटियों की प्रथा उस समय भी थी, पर संभवतः घाट पक्के नहीं थे और घाटिए कच्चे चबूतरों पर बैठते थे। दान दक्षिणा देने और सिर पर तिलक लगाने की प्रथा भी ठीक वैसी ही थी जैसी आजकल है। फिच के अनुसार कुछ हिंदू अपने शरीर की लवाई जितनी जगह धोकर उस पर अपने हाथ पैर पसार कर और लंबे लेटकर ऊपर उठते हुए और फिर लेटते हुए और इस तरह कम से कम बीस बार बिना दाहिना पैर उठाए हुए और फिर लेटते हुए जमीन चूमते हुए पूजा करते थे। यहां इसका मतलब दड़वत है। अपनी पूजा में कुछ लोग हर तरह के पंद्रह सोलह छोटे बड़े पात्र व्यवहार में लाते थे। वे बीच में घंटे बजाया करते थे और पात्रों के चारों ओर जल का मंडल बनाते थे। फिर मंत्रोच्चार के बाद नैवेद्य देवताओं को अर्पण करते थे और बैठे हुए लोगों के सिर पर तिलक कर दिया जाता था। यहां फिच लगता है किसी पार्वण श्राद्ध का वर्णन कर रहा है। फिच एक कुएं अथवा वापी का उल्लेख करते हुए लिखता है कि एक कुआं था जिसमें नीचे जाने के लिए सीढ़ियां लगी थीं, जो पत्थर की बनी थी और इसका पानी सर्वदा फूल फेंके जाने के कारण बड़ा ही गंदा और बदबूदार था। इस वापी पर हमेशा लोगों की भीड़ जमा रहती थी और लोगों का विश्वास था कि वहां स्नान करने से सब पाप धुल जाते हैं, क्योंकि वहां स्वयं ईश्वर ने स्नान किया था। उसके तल से वे बालू निकाला करते थे और यह बालू बड़ा ही पवित्र माना जाता था। यात्री जल ही में प्रार्थना करते थे। जल में डुबकी मारकर ये अंजुली से तर्पण करते थे और इसके बाद घूमकर और तीन बार आचमन करने के बाद वे मंदिरों में दर्शन करने जाते थे। इस कुट का नाम तो नहीं दिया गया है, पर शायद यहां मणिकर्णिका कुट से मतलब है। विश्वनाथ के मंदिर के सिवाय मणि ने गणेश चतुर्भुज और देवी के मंदिर भी देखे। मंदिरों के द्वार पर अक्सर नंदी होते थे, तो यह विदेशी इतिहासकार कह रहे हैं कि ज्ञानवापी कूप के पास भगवान विश्वेश्वर का विशाल मंदिर था। किसी भी इतिहासकार ने मस्जिद का उल्लेख नहीं किया है। समय था 27 अप्रैल सोलह।
जब औरंगजेब की सेना ने काशी विश्वनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। दिल्ली के तख्त पर मजबूती से पैर जम जाने के बाद औरंगजेब ने बुत परस्तों से बदला लेने की सोची। साकी मुस्तीद खान ने मासिर ए आलमगीरी में इसका पूरा पूरा वर्णन दिया है। उन्हीं के शब्दों में सपंद्रह जिलकदा हिजरी दनाउन सेवेंटी नाइन, अठारह अप्रैल और सोलह सौ उनाइन के दिन दीन धर्म के रक्षक बादशाह सलामत के कानों में खबर पहुंची कि ठट्टा और मुल्तान के सूबों में और विशेषकर बनारस में बेवकूफ ब्राह्मण अपनी रद्दी किताबें अपनी पाठशालाओं में पढ़ाते और समझाते हैं और उनमें दूर दूर से हिंदू और मुसलमान विद्यार्थी और जिज्ञासु उनके बादमाशी भरे ज्ञान विज्ञानों को पढ़ने की दृष्टि से जाते हैं। धर्म संचालक बादशाह ने यह सुनने के बाद सब सूबेदारों के नाम यह फरमाना जारी किया कि वे अपनी इच्छा से काफिरों के तमाम मंदिर और पाठशालाएं गिरा दें। उन्हें इस बात की भी सख्त ताकीद को गई कि वे सब प्रकार के मूर्ति पूजा, सबदी शास्त्रों का पठन पाठन और मूर्ति पूजा भी बंद कर दें। उस समय औरंगजेब की सेना का kashi में भयानक कहर देखने को मिला। ब्राह्मणों को मौत के घाट उतार दिया गया। महिला, बच्चे, वृद्ध किसी को नहीं बख्शा गया। न जाने कितनी निर्मम हत्याएं की गई। चारों ओर हाहाकार मचा हुआ था। विश्वनाथ का मंदिर गिरा दिया गया था। शिवलिंग व प्रतिमा तोड़ डाली गई थी। मंदिर में विराजमान नंदी की तरफ मुगल सेना बढ़ी और नंदी को तोड़ने लगी। तभी नंदी के शरीर से रक्त का फव्वारा निकला, जिसे देख मुगल सेना घबरा गई। नंदी के प्रकोप से मुगल सेना अंधी होने लगी और मुगल सेना प्राण बचाकर भाग गई। कोई भी नंदी भगवान की प्रतिमा को छूने की कोशिश भी करता, वह एक दिव्य अनुभूति के कारण दूर हट जाता। कोई भी औरंगजेब का सिपहसलार नंदी की प्रतिमा को तोड़ नहीं पाया। टूटे हुए मंदिर के ऊपर मस्जिद खड़ी कर दी गई। यही कारण है कि नंदी का मुंह आज भी मस्जिद की ओर है। इस प्रकार से काशी विश्वनाथ मंदिर तोड़ दिया गया। आपकी क्या राय है? अब उस पर मंदिर बनना चाहिए या नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। इसी के साथ यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। जय शिव शंकर, हर हर महादेव।